एक तिरबुज की तीनों बुजाएं किस अनुपात में एक बटा दो एक बटा तीन एक बटा चार यदि तिरबुज का परिमाफ बावन सेंटीमिटर है सबसे पहली बात है प्यारे बच्चो इस अनुपात को बदलना सबसे इंपोर्टन बात है अब आप बताओ कि आपके सिलिवस में अनुपात टॉपिक तो ही नहीं लेकिन अनुपात को बदलवाएगा यह चीज आपके कह रहा है वो खुद कि अनुपात को बदलिए अनुपात को चेंज करिए तो मैं आपको बता दू जब अनुपात बिन के रूप में दिया होता मेरे प्यारे बच्चो तो ऐसी कंडिशन में क्या करते हैं कि इनके हरों का क्या लेते हैं इनके हरों का लेते हैं ठीक है तो दीखे 2 दो और 3 और 4 इनका 8 कितना आएगा 12 अब देखो इन 3 वजाओं का टोटल कितना हो रहा है आपका 13 लेकिन तीनों बजाओं को टोटल वैसे कितना दे रखा है 52 सेंटीमीटर कितना दे रखा प्यारे बच्चों 52 सेंटीमीटर क्या दे रखा है 52 सेंटीमीटर दे रखा है जी तो देखिए एक अनुपात की वेल्यू के आ जाएगे आपकी 4 सेंटीमीटर निकल कर आएगे कितनी 4 सेंटीमिटर क्या पूछ रहा है वो सबसे चोटी बुजा बताईए तो मेरे प्यारे लाड़लो जो सबसे चोटा अनुपात होता है वो सबसे चोटी बुजा होती है और जो सबसे बड़ा अनुपात होता है वो सबसे बड़ी बुजा होती है तो देखेगा तीन गुणा चार क्या हो जाएगा आपका 12 cm इस दा correct answer अगर वो पूछे सबसे बड़ी भुजा बताओ तो मेरे प्यारे बच्चो सबसे बड़ी भुजा की अगर हम बात करें सबसे बड़ी भुजा की बात करें तो सबसे बड़ी भुजा क्या हो जाएगी आपकी 6 गुणा 4 कितना हो जाएगा आपका 24 cm कितना हो जाएगा आपका 24 cm कितना हो जाएगा 24 cm is the correct answer